जय हिंद दोस्तों, Career Action Center में आपका स्वागत है। आज क्लास टेंथ का लाए हैं काव्य खंड वाला पहला चैप्टर। काव्य खंड वाला पहला चैप्टर है जो गुरु नानक जी लिखे हैं और आप लोग का फोटो भी दिख रहा होगा गुरु नानक जी का। और ये लिखे हैं राम नाम बिनु बिरथे जग जन्मा, जो नर दुख में दुख नहीं माने। यही चैप्टर पढ़ना है। और बोल रहे थे सभी कि आपका चैनल से पढ़कर कितना नंबर लाया जा सकता है। हमारा पीडीएफ से पढ़कर नॉर्मल बच्चा भी 80 परसेंटेज नंबर बोर्ड में ला सकता है, 80 परसेंट से भी ज़्यादा हो सकता है, बशर्ते पढ़ने वाला पे डिपेंड करता है। चलिए बिना टाइम गंवाते हुए हम शुरू करते हैं। गुरु नानक जी, ये जो इमेज है ये गुरु नानक जी का है। चलिए देखिए, गुरु नानक जी नाम था उनका, गुरु नानक जी। चलिए आप लोग अपना कीमती समय निकाल कर हमें दीजिए और ये यहाँ से एक भी ऑब्जेक्टिव सब्जेक्टिव क्वेश्चन नहीं छूटेगा। चलिए देखिए, तो जन्म स्थान कहाँ हुआ था? जन्म स्थान चौदह सौ उनहत्तर ईस्वी तालवंडी ग्राम, चौदह सौ उनहत्तर ईस्वी तालवंडी ग्राम, जिला लाहौर जन्म स्थान है, जिला लाहौर। और जिनका जन्म स्थान क्या कहलाता है? तो नानकाना, नानकाना साहब कहलाता है, नानकाना साहब कहलाता है, जो कि पाकिस्तान में पड़ता है। कहाँ पड़ता है? पाकिस्तान में, पाकिस्तान में पड़ता है। यहाँ से ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन भी पूछा जाता है, आप लोग नोट करते रहिए। जिस, जिनके पास बुक है वो बुक में अंडरलाइन कीजिए, और नहीं तो हमारा टेलीग्राम पे जाकर ज्वाइन हो जाइए। चैनल का डिस्क्रिप्शन में जो हमारा टेलीग्राम चैनल उस पर ज्वाइन हो जाइए, हो जाइए, वहीं पे मिलेगा आपका ये वाला पीडीएफ। चलिए अब आगे देखते हैं। उनका पिता का नाम था कालू चंद खात्री, कालू चंद खात्री उनके पिताजी का नाम कालू चंद खात्री, पिताजी के नाम कालू चंद्र खात्री। और माता तृप्ता, माता का नाम पूछेगा तो तृप्ता, माता का नाम तृप्ता। और पत्नी का नाम सुलक्षणी था, पत्नी का नाम सुलक्षणी, पत्नी के नाम पूछेगा तो सुलक्षणी और माता का नाम तृप्ता। पिताजी का नाम कालूचंद खात्री, कालूचंद खात्री। चलिए अब आगे देखते हैं हम लोग। यहाँ तक किसी को कोई दिक्कत नहीं हुआ होगा। चलिए आगे देखिए आप लोग। रचनाओं के संग्रह के सिख के पांचवें पांचवें गुरु पांचवें गुरु अर्जुन देव सन 1604 ईस्वी में किया, जो गुरु ग्रंथ साहिबा के नाम से प्रसिद्ध हुआ। यहाँ से ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पूछे जा, पूछा जाएगा कि गुरु नानक का पांचवें गुरु तो अर्जुन देव, कौन था? अर्जुन देव। अर्जुन देव ने सन 1604 ईस्वी में किया, जो गुरु ग्रंथ साहिबा के नाम से प्रसिद्ध हुआ। गुरु नानक का रचना, यहाँ से क्वेश्चन बहुत बार पूछा जाता है। गुरु रचनाएं, रचनाएं गुरु रचनाएं हैं कि जापूजी, जापूजी और आसीदावार, रहिरास, सोही कहते हैं, रोही या सोही कहते हैं, सोहिला कहते हैं, यहाँ पे कट रहा होगा, सोहिला कहते हैं, सोहिला कहते हैं। सन उनका मृत्यु हुआ है सन पंद्रह सौ उनचालीस ईस्वी में, पंद्रह सौ उनचालीस ईस्वी में मृत्यु हो गई। वह मरते मरते वह गुरु कहते गए, वह गुरु हुए अपने प्राण त्याग दिए, अपने प्राण त्याग दिए। वह गुरु, यहाँ से ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पूछा जाता है कि गुरु नानक मरते समय क्या बोले थे, तो वह गुरु क्या बोले थे, वह गुरु करते अपना प्राण त्याग दिए थे। चलिए अब हम चैप्टर को शुरू करते हैं। ये था जीवन जीवनी परिचय। यहाँ से ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन में पूछा जाता है, जो हम पूछा जाता है वो बता दिए। चलिए अब हम देखते हैं चैप्टर की ओर से। चलिए देखिए अब चैप्टर, और यहाँ से चैप्टर राम नाम बिनु बिरथे जग जन्मा, ये चैप्टर का नाम है। चलिए देखिए, ये इनका रेड वाला है जो, इसका अर्थ नीचे दिया गया है। चलिए देखिए, बोल रहा है राम नाम बिनु बिरथे जग जन्मा, राम नाम बिनु बिरथे जग जन्मा। तो इनका मतलब होता है कि संत कवि गुरु नानक कहते हैं, संत कवि गुरु नानक कहते हैं कि राम नाम के बिना संसार में जन्म लेना, जन्मना व्यर्थ है। मतलब कि गुरु नानक जी का कहना है कि जो भी व्यक्ति राम नाम को नहीं जपता उनका इस संसार में जन्म लेना बेकार है, व्यर्थ माने होता है बेकार है। चलिए ये लाइन में किसी को कोई दिक्कत नहीं होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। बिखू खावे बिखू बोले बिनु नावे निफूली निफली मटी भरमन। चलिए इसका मतलब क्या होता है आगे देखते हैं। चलिए देखिए, राम नाम बिना राम के नाम के, के हम केवल बीस खाते हैं, मतलब कि हम बीस खाते हैं, और वाणी भी यानी बोली भी बीस के समान हो जाता है। राम नाम के बिना जीवन निसफल है, इसके बिना मति भरमती मतलब मति भरमन रहती है। मतलब कि जो भी व्यक्ति राम का नाम नहीं लेता है तो बोलता है जब बीस बोलता है, यानी बीस के समान बोलता है, और खाता भी है तो बीस। राम नाम के बिना जीवन ना निसफल है, यानी कि जीवन बेकार है। इसके मति भी थोड़ा भरमन मतलब होता है कि थोड़ा पागल की तरफ करने लगता है। चलिए आगे देखते हैं, यहाँ तक भी किसी को कोई दिक्कत नहीं होगा। चलिए आगे देखिए, भूतक पाठ व्याकरण व संध्या काम कम निकाल करे, बिनु गुरुसबंध मुक्ति कहाँ, प्राणी राम नाम बिनु अर्जी मरे। चलिए आगे देखिए इनका अर्थ।
गुरु नानक कहते हैं, गुरु नानक कहते हैं कि गुरु नानक कहते हैं कि पुस्तक पढ़ने, व्याकरण का बखान करने, यानी व्याकरण को बखान करने और तीनों समय संध्यकालीन यानी शाम के समय उपासना करे, लेकिन बिना गुरु शब्द के मुक्ति नहीं मिल सकती। प्राणी राम नाम के बिना इस मोह माया में उलझ के मरता है। मतलब कि जो भी राम नाम का नाम नहीं जपता है तो वो माया माया में उलझ के मरता है। यहाँ पे इसका अर्थ होता है कि मन न रंगाया जोगी रंगाया कपड़ा, दाढ़ी बनाए जोगी बन गया बकरा। इनका अर्थ टोटल यही होता है। चलिए आगे देखते हैं। अगला है दंड कमंडल सिख सूता धोती तीरथ गबनु अति भरम भरमनु करे, राम नाम बिनु संति ना आवे जपी हरि हरि नाम सुपारी। चलिए इनका मतलब होता है गुरु नानक कहते हैं कि दंड कमंडल, गुरु नानक कहते हैं कि दंड कमंडल शिखा जनेऊ, जनेऊ आप लोग देखते होंगे जो तीन चार धागा का रहता है, पीठी पीठ में लगाया हुआ रहता है, और गेरुआ वस्त्र यानी बजरंग दल वाला गेरुआ वस्त्र, ये सभी बाहरी दिखावा है, मतलब ये सभी बाहर से दिखावा है। मनुष्य तीर्थ यात्रा करता है, मतलब इधर उधर घूरता है, लेकिन राम के नाम बिना शांति नहीं आ सकती। मतलब कि जब तक आप राम नाम का नाम नहीं जपिएगा तब तक आपका शांति नहीं आ सकता है। हरि नाम लेकर ही मनुष्य भव सागर को पार कर सकता, पार हो सकता है, अर्थात माया मोह से छुटकारा पा सकता है। मतलब जब तक आप राम नाम लीजिएगा तभी माया मोह से छुटकारा पा सकते, तभी आपका मृत्यु भी हो सकता है। चलिए आगे देखते हैं। आगे देखिए, चलिए देखिए, जटा मुकुट, जटा मुकुट तन भस्म लगाई, बसन छोड़ी तनी नगन भया, जा जेते जिया जंत जल थल महियल जत्र कत्र तू सरब जिया, गुर परिषद परिषदी राखिल जन कोऊ हरिस नामक झोली पिया, झोली पिया। देखिए इनका अर्थ है कि गुरु नानक, गुरु नानक कहते हैं कि मनुष्य जटा धारण करता है और अपने तन पर, तन पर भस्म लगाता है, वो कपड़ा को छोड़कर नग्न हो जाता है, यानी कि नंगा हो जाता है, कपड़ा नहीं पहनता है, लेकिन बिना राम नाम के वो इस मोह से बाहर नहीं निकल सकता है। मनुष्य इस संसार में जितने भी जल, थल अथवा आकाश के जीव हैं, सब उन्हीं पे कृपा से जीवित हैं। मतलब जितना भी मनुष्य है, मनुष्य है, जीव है, जंतु है, सभी राम के बिना ही जीवित है, राम से ही जीवित है। मैंने गुरु की कृपा अर्थात हरिरस की घोल के पी लिया है, मतलब कि हम घोर के हरिरस को घोल पी लिया है। मतलब राम नाम का जपना भी बहुत जरूरी है। चलिए ये वाला फिर से देखिए, गुरु नानक जी कहते हैं कि मनुष्य जटा धारण यानी बाल बढ़ाकर और अपने तन पर यानी कि शरीर पर भस्म लगाता है, मतलब लगा लेता है भस्म, वो कपड़ा को छोड़कर नग्न हो जाता है, यानी कपड़ा पहनना छोड़ देता है। लेकिन बिना राम के नाम को इस मोह से बाहर नहीं निकला जा सकता है। हे मनुष्य, इस संसार में जितने भी जल, थल अथवा आकाश के जीव सब उन्हीं के कृपा से जीवित है। मतलब कि पक्षी, मनुष्य, जितना धर जितना भी आप लोग देख रहे हैं देख रहे हैं सभी राम के कृपा से ही जीवित है। मैंने गुरु की कृपा अर्थात हरिरस का घोल के पी लिया है। चलिए आगे देखिए, आप लोग यहाँ तक किसी को कोई दिक्कत नहीं होगा। चलिए पहला खत्म हो गया पैराग्राफ। अब अगला पैराग्राफ है, ये भी वैसी ने लिखे गुरु नानक जी ने। जो नर दुख में दुख नहीं माने, सुख सने अरु भय नहीं जाके जाके कंचन माटी जाने। मतलब इनका कहना है कि जो नर, नर मतलब होता है आदमी, दुख में दुख नहीं माने, सुख सने अरु भय नहीं जाके कंचन माटी जाने। मतलब संत कवि गुरु नानक कहते हैं कि जो मनुष्य मनुष्य दुख को दुख नहीं मानता है, जिसके जिसके पास सुख नेह और भय नहीं हो, मतलब जो जिसका किसी प्रकार का डर भी नहीं हो, और जो सोने का सोने को माटी के जैसा समझता है, मतलब कि आप उसे, मतलब कि उसका कहना है गुरु नानक जी का कि जो व्यक्ति सोने को माटी जैसा समझता है वो धरती पे लेना ही बेकार है। चलिए आगे देखिए, इस लाइन में भी किसी को कोई दिक्कत नहीं होगा। चलिए देखिए देखिए ना ही निंदा ना ही स्तुति, जाके जाके लोभ लोभ मोह अभिमान, हरक शोक ते रहे नियारो ना ही मान अपमान। मतलब संत कवि गुरु नानक कहते हैं कि जो मनुष्य निंदा और स्तुति से प्रभावित नहीं होता, जो लोभ मोह और अभिमान अभिमान से परे हो, जो हर्ष और विवाद से प्रभावित नहीं होता होता और मान अपमान जिसके एक जिसके लिए एक सम्मान हो। मतलब फिर से ये वाला देखिए, संत कवि मतलब ही निंदा ना ही स्तुति जाके लोभ मोह अभिमान, हरक शोक ते रहे नियार ना ही मान अपमान। संत कवि गुरु नानक कहते हैं कि जो मनुष्य मतलब जो भी व्यक्ति निंदा और स्तुति से प्रभावित नहीं होता है, जो लोभ और मोह और अभिमान से परे हो, जो हर्ष और विवाद से प्रभावित नहीं होता है, मतलब उसका किसी से डर नहीं है, और मान अपमान जिसके लिए एक सम्मान हो, मतलब इज्जत कर दो बेइज्जती कर दो, उनका किसी प्रकार प्रकार का कोई दिक्कत नहीं है, उनका जन्म लेना ही बेकार है। चलिए देखिए अगला है, आशा मनसा सकल त्यागी के जग ते रहे निराश, काम क्रोध जेहि परसे नाही तेहि घाट ब्रह्म निवास। मतलब संत कवि गुरु नानक गुरु नानक कहते हैं कि जो मनुष्य अपने सभी आशाएँ त्याग देता है, मतलब कि जो आशा है वो त्याग कर देता है, यानी कि बर्बाद कर देता है, जो इस संस्कारिक सांसारिक विषय वासनाओं के आसन तक रहता है, जिसे काम क्रोध जिसे छू भी नहीं छू भी ना सकता, वैसे मनुष्य हृदय ब्रह्म निवास करते हैं, मतलब उसी के मन में निवास करते हैं। ये आगे देखिए, चलिए देखिए इस चैप्टर का लास्ट लाइन है, गुरु किरण जेहि नर पे किन्हीं तिन्ही तिन्ह यह जुगती पिछानी, नानक लीन भयो गोविंद सो जयो पानी संग पानी। मतलब संत गुरु संत कवि गुरु नानक कहते हैं कि जिस मनुष्य पर गुरु की कृपा होती है वही इस युक्ति को पहचान सकता है। नानक कहते हैं कि वे गोविंद में इस प्रकार लीन हो गए जैसे पानी में पानी मिल जाता है, मतलब जिस तरह से पानी में पानी मिल जाता है तो पता नहीं चलता है कि मतलब कि आप दो गिलास पानी लीजिए और दोनों को एक में मिला दीजिए, आप अलग नहीं कर सकते कि ये वाला गिलास में ये वाला पानी था, ये वाला गिलास में ये वाला पानी था। उसी तरह आप मिल जाइए, राम के नाम को जपिए। चलिए बताइए आप लोग को कैसा लगा वीडियो, कमेंट कीजिएगा, आपका कमेंट का इंतज़ार रहेगा। और सभी अपने अपने दोस्तों को पास शेयर कर दीजिए। हम लाते हैं अब अगला वीडियो इस चैप्टर का ऑब्जेक्टिव जितना भी पूछा गया है बोर्ड में, हम सभी ऑब्जेक्टिव को सॉल्व कराएंगे और फिर क्वेश्चन आंसर भी। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए जय हिंद।